नमस्कार, सौगत है आप सबका ABC of India में जहां हम बात करते हैं Indian Heart, Beauty and Craft की करोना जैसी महमारी जिसने केवल भारत ही नहीं पूरे विश्व को आज अपनी चपेट में लिया हुआ है और जिससे आज हम सब परिशान हैं वह करोना और ऐसी असंक बिमारिया जिससे कई लोग अपने जीवल में परिशान रहते हैं इन सभी बिमारियों का न सर्फ एक उपाए और इलाज बल्की जीवल को सुचारो रूप से चलाने का एक मार्ग है भारत की इस प्राचीन और वज्ञानिक कला में और वो कला है योगा तो चलिए जानते हैं कि क्या है योगा और कैसे यह असंक बिमारियों को हमसे दूर रखने में हमारे मदद करता है योगा सिर्फ एक एक्सरसाइज नहीं परकि यहां भारत की वो प्राचीन कला है जो विज्ञान पर आधारत होने के साथ सार्थ जीवन जीने की भी एक कला है योग इस तरीके से हमारे शरीर की हर बिमारी और कमी को दूर करता है यहां जानने से पहले यह जानना बहुत जरूरती है कि योगा है क्या योग्षप्त की उत्पत्ति संस्कृप्त की शप्त यूद्स से हुई है जिसका अर्थ होता है जुड़ना या फिर जोड योगा मानव और प्रिक्रति के बीच का वो जोड़ है जो मनुश्य को अपने साथ साथ परमात्मा से भी जोडता है और जब हम अपने आपको अपने आप से कनेक्ट कर पाते हैं तो हमें अपने जीवन में नियंत्रण और सयम रखने में मदद मिलती है और हमारा मन भी स्तिर होता है योगा के 84 क्लासिक पोजिस या फिर आसन के इस तरह असंक बिमारियों क सकरात्मक उर्जा से भरकर नेगेटिविटी से दूर रखता है जिससे हमारा दिल और दिमाग दोनों रिलैक्स हो पाते हैं और हमारे जीवन में हाइपरटेंशन और डिप्रेशन जैसे मेंटल डिसॉडर्स तूर होते हैं योगा हमारे शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाता हैं जिससे असंक्य रोग हमसे तूर रहते हैं किसमें से योगा हरेकासन सासों का राधारित देक्षा हैं और अने को चलिंदेंग जैसे कि एस्टमक और आज की समय की अनियंथ्विक करोना महामारी भी योगा के जरीयनीथ्विक हो सकती है क्योंकि योगा से हमारे शरीर में ок辜िजन की सही मात्रा बनी रहती है योगा से हमारा the digestive system भेधर होगोता है और शरीर को परियाप पूर्जा मिलती है पर याप पूर्जा मिलने से हमारी बॉडी का मेटाबॉलिजम ठीक रहता है जिससे अनेको हॉर्मोनल इंबैलेंसे से होने वाली बिमारिया या शरीर की कम्या दूर होती है जैसे थाइरॉइड, PCOD, शुगर और उबैसिटी योगा से हमें अच्छी मीड आती है और हमारे पूरे दिन भर का काम सुचारू रूप से और सही रंग से हो पाता है हमें चुचड़ापन नहीं होता और हम खुश रहते हैं खुश रहने से और एक पीसफुल माइन होने से हमारी बॉडी में प्रब सर्कूलेशन बहतर होता है जिससे बीपी और हार्ड अटेक जैसी परिशानिया नहीं होती और साथ ही हमारे चेहरे पर चमाकाती है हमारी स्किन बहतर होती है और कई तरह की ऐलर्जीस से हमको चुटकारा मिलता है योगा हमारे शरीर को फ्लेक्सिबल बनाता है और हमारी हट्यों को मजबूत जिससे हमारे शरीर का स्केलेटल सिस्टम भी मजबूत बनता है स्केलेटल सिस्टम मजबूत होने से आर्थराइटेस और ऐसे ही कई हटियों की बिमारियों से हम दूर रहते हैं योगा हमारे दिल, दिमाग, शरीर और प्रकृति का वो अध्वत जोड़ है जो मनश्य को हर रोग और बिमारी से दूर रखता है और हमें एक खुपसूरत जीवन प्रदान करता है योगा के कई आसन जैसे की प्राणायाम, कपाल भार्ति, अनुलों मिलों, ट्रिकोन आसन, बाल आसन, सुखासन, भुजंद आसन, सर्वांद आसन, सेतु बंद आसन हमें अंगिनत फाइदे पहुचाते हैं और कई विमारियों को हमसे दूर रखते हैं और इन्हें हमें नियमित रूप से करना चाहिए भारत की ये अतुल्य कला मानव कल्यार का एक भेतरीन उधारण है हम सभी भारतियों को भारत की इस प्राचीन और चमतकारी कला पर गर्व होना चाहिए और साथ ही हम सभी को अपने जीवन में योगा को अपनाना चाहिए आप सभी का जीवन स्वस्त्य, सुन्दर और निरोगी बने और हम सभी को करोना रहित एक सुन्दर संसार मिले इसी उमीद के साथ आज के इस वीडियो में बस इतना ही भारत की ऐसी ही असंग के अद्बुत कलाओं को जानने के लिए देखते रहें ABC of India प्लीज लाइक और सब्सक्राइब उस और थैंक यू फर वाचिंग प्लाइब उसे प्लाइब वाचिंग